दूद कहा होता है गाउं में जानवर सबके पास गाउं में तो हम किसानों को कहना ठाते हैं कि दूद बेचना है तो दूद मत बेचो दूद के सामान बना के बेचो दूद में से घी निकलता है, मक्खन निकलता है, दूद का दही बनता है आपको मालूम है हमारे देश में एक विदेशी कमपनी है उसका नाम है नैसले, वो दिल्ली के आसपास के गाउं से दूद लेती है बारे रुपाई लीटर, और उस दूद का दही जमाती है और उसको बेचती है 65 रुपाई किलो आजकल आपको मालूम है दही के छोड़े छोड़े पैकेट आने लगे 65 रुपाई किलो का दही बेच लेती है वो कमपनी दिल्ली में दूद से दही बनाना कौन सी खास बात है बताओ जरा कौन सी मशीन लगती है इसमें ये बताओ कितनी पूजी लगती है ये बताओ एक पैसा लगाए बिना बिना कोई मशीन के हम दूद से दही बना सकते हैं अब दूद से दही वो company बना सकती हैं तो खिसान भी बना सकते हैं तो हम किसानों को कहना चाते हैं दूद नहीं दही बेचो 65 रुपाई किलो का विकता है दूद नहीं घी मेचो 300 रुपाई किलो विकता है